कुछाल येदर once again welcome back to the channel and welcome back to another interesting video और आज की वीडियों में लोग भात करने वाले है SSD और M.2 के बार में आई नाज की वीडियों में लोग बात करने माले है कि कौन सा आपको पुचेस करने चीए यहां पिर शुर्ण सिद्रेशन में यहां पर आपको स्टेश करने चिए है और मतलब फॉनसे ज्यादा बैटर रहेगा अब के लिए और दोने में एड़ चीज इस द्वांचिस इस किया है इस वीडियों बात करने वाले है तो अगर आपको यह वीडियो पसन आते तो सबसे पहले यहाँ प्राइम की के बादए सबसेंदी स्टर्त फिरें सब शोनी गें और यहाँ अलग-़ņव कि अरफएस कह विला यह यह बादवाक less have सबसे पहले यह बात क्लियर कर लेते हैं अगर आपके पास एक laptop है एक पुराना laptop है तो यहां पे आपके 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 पास obviously उस laptop में M.2 का slot नहीं रहेगा है ना तो यहां पे आपको SSD लगाना पड़ेगा तो यहां पे ओल जो laptop से वहां पको M.2 का option नहीं मिलता है तो वहां पे आपको apparently जो SSD है वही उसकरना पड़ेगा DVD पर निकालके तो वह एक बात हो गया पुराना laptop के बार में ठीक है बट अगर आपके पास एक नया laptop है एक gaming laptop है जैसे कि Acer Nitro 5 या फिर ASUS का TUF ROG series जो भी है तो कोई-कोई scenarios में company आपको SSD प्रवाइट नहीं करता है या फिर M.2 प्रवाइट नहीं करता है क्योंकि वह लोग शायद SSD का price करके जो जो laptop का price है उसका प्राइस जो फोड़ा सा घटा देता है तो यहां पे आपको SSD नहीं मिलता है बट यहां पे आपके पास एक नया laptop है गेमि अब माइस करना पड़ेगा यहां पर यहां पर आपके आपके बास नहीं करने वाले जो की स्पीड में भी सिमिलर है तो वह आप खरीद के लगा सकते हो आपके बाइंग SSD अब जैक्स्टॉप अब उस सीचेशन में आपको SSD होया है क्योंकि हर एक सेटा पोर्ट रहते ही है और SSD पर काम करते हैं मतलब कि आपका आपका जो हार्डिस्क इंटरफेस है उसी पर काम करते है कोई दिक्कत वाली बात नहीं हार्डिस्क को रिमॉफ करके लगा सकते हो या फिर जो एक्स्ट्र पर फोर्ट दी जाते है वहां पर अब आपके पास नया PC है नया गेमिंग PC है तो वहां पर आपके पास को भी मतलबोर होगा जैसके 4000 लेखे 5000 शेचाट जितना सार भी मतलब अभी आ रहे है सारे के सारे मतलब में यहां पर आपको एक M.2 अप्लिस्ट एक M.2 दिये जाते है और यहां पर जो SSG उसका जमेला है थोड़ा बहुत मैं आपको बताऊंगा उसके बार में क्योंकि पहली बात तो यहां पर SSG जो है थोड़ा सा बड़ा है और M.2 एकदम छोटा सा है जरेक लिए आपका M.2 में फिट हो जाता है अल्मोस्ट आप इसको प्ले बोल सकते हो ब आपको अच्छा भी लगें बड़ यहां पर जो वारिंग है वो दिख जाएगा सामने से तो अगर आप एक M.2 यूज करोगे तो यहां पर आपको वारिंग थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा फ्रॉंट से और आपको एक क्लीन लोक अच्छीव होगा और आपको यहां पर SS अच्छीव को एक एक हार्ड ड्री बना सकते हो एक्स्टराल स्टोरेज जिवाइस बना सकते हो जो कि आप M.2 को नहीं बना सकते हो हां यहां पर M.2 के भी कहीं सारे केसे आते हैं बड़ उसका प्राइस है वो काफी हाई है उतने में तो आपका एक M.2 एक और M.2 आ जाएग क्योंकि WD Kingston और जितना भी लोग यहां पर SSG और M.2 बनाते हैं वहां पर थोड़ा बहुत इधर उदर मतलब 19-20 का यहां पर देखने मों मिलेगा लास यहां पर एक और बात करें तो यहां पर आप सोच रहों कि यहां पर M.2 लेन से थोड़ा से जादा एपस देगा तो ऐस अगर आपके पास एक पुरान लाप्टप है तो वहां पर आपको SSG यूज़ करने चाहिए और यहां पर आपके पास एक नया पीसी नया गेमिंग पीसे तो आपको M.2 लेने चाहिए ताकि आपको M.2 का स्लॉट है वह वेस्ट ना जाए और यहां पर आपको और भी करने चाहिए ताकि आप उसको एक्टरनल डिवाइस और इंटरनल डिवाइस भी यूज़ कर सकते हो अगर आपको यह वीडियो पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना कमेंट करना कैस लेगा और चैनल को सब्सक्राइब के नहीं से क्वालिट कंटेंस लिए और आप सब्सक्राइब के एक्वालिब तोर आपको लीडियो कि जए लिए सन्तर आपको लूज़ के कर देख़।